जी।
गुरुजी राधे राधे।
राधे राधे।
आपके चरणों में गुरुजी कोटि कोटि प्रणाम मेरा।
प्रसन्न रहिए, खुश रहिए।
गुरुजी मेरा कोई सवाल नहीं है, बस दो लाइनें आपके लिए कहना चाहता हूँ मैं।
अच्छा।
गुरुजी आपके जो भजन है वो सुनकर आत्मा तृप्त हो जाती है। और गुरुजी जब आप कथा पूरी करके जाते हैं यहाँ से, तो गुरुजी चार दिन से मेरे मन में एक दो बातें चल रही हैं, वो मैं आपसे कहना चाहता हूँ भजन के माध्यम से।
जी।
जरा देर ठहरो गुरुदेव, जरा देर ठहरो गुरुदेव, तमन्ना यही है, अभी हमने जी भर के देखा नहीं है, अभी हमने जी भर के देखा नहीं है। राधे राधे गुरुजी, धन्यवाद।
क्या गुनाह किया आपने कि यहाँ आ गए आप? इतने अच्छे लोग हैं आप, इतनी अच्छी बातें करते हैं, इतने विचारवान हैं, बुद्धिमान हैं।
गुरुदेव मुझ पे एक लड़के का केस लगा आया, योग शोषण का केस।
अच्छा, आप पर एक लड़की ने केस लगाया है।
जी गुरुदेव।
तो आपने क्या उसका शोषण किया?
जी नहीं।
फिर?
गुरुजी आपने फर्स्ट दिन एक बात बोली थी कि दुनिया वाले अपने दुख से परेशान नहीं है, दूसरों की खुशी से दुख हैं।
जी।
तो गुरुजी वो ही मेरे साथ हुआ है।
कैसे? पूरा बताओ।
गुरुजी मेरे पिता, मेरे भाई, दो बड़े भाई हैं, एक मैं सबसे छोटा हूँ। तो गुरुजी मेरे बड़े भाई की आंखों की रोशनी चली गई थी, फिर उसके बाद छोटे भाई की चली गई, फिर अभी पिताजी की और पैरालाइज हो गया पिताजी को। तो गुरुजी मैं अच्छा मेरे परिवार के साथ मैं शादीशुदा हूँ और रह रहा था, तो ज़मीन है गुरुजी मेरे पास दस एकड़, तो हम लोग अच्छे खा पीते रहते हैं। तो मैं थोड़ा मेरी कैंटीन है गुरुजी चिकन वगैरह की, तो मैं अच्छे से रहता था। तो उसी के उनने मैंने अभी लॉकडाउन दो हज़ार बीस का मेरा केस है गुरुजी, तो मैं शराब भी बेचता था।
शराब बेचते थे आप?
जी गुरुजी।
जी।
तो गुरुजी उस कारण लॉकडाउन में वो लोग भी शराब बेचते थे, तो वो ग्राहकों की वजह से लेके थोड़ी विवाद हो गया था। तो उस कारण हमारा
तो शराब बेचने के कारण आपको जेल आना पड़ा?
जी नहीं, शराब बेचने की वजह से नहीं आना पड़ा गुरुजी।
फिर?
तो सत्रह की बात है गुरुजी, तो हमारे बड़े पापा की उनसे लड़ाई हुई थी, तो वो वही बात लेके बैठे हुए थे।
जी।
तो गुरुजी उसको वो बात लेकर उस दिन मेरा झगड़ा हुआ।
जी।
तो उनका जो लड़का था, मेरे भाई ये आर्केस्ट्रा का काम करते हैं, साउंड सर्विस का, उनकी दोस्त की दुकान है, तो मैं वहाँ खड़ा हुआ था, वो बच्चा ही मेरे साथ में खड़ा हुआ था।
हाँ। ठीक है।
तो पुरानी बात हम लोग भूल गए थे।
जी।
तो मोहल्ले वालों ने उनके मेरे बच्चे को मेरे साथ में देखा। और फिर मैं अपना हमारे रायसेन में, रायसेन ज़िले का रहने वाला हूँ, तो रायसेन ज़िले में मंदिर है पटना मंदिर दादाजी का, तो मैं वहाँ चला गया।
हम्म।
तो कुछ क्षण पश्चात वो बच्चा भी वहाँ से कहीं चला गया।
जी।
तो वो रात में ग्यारह बजे आया।
ग्यारह बजे आया बच्चा, तो गुरुजी मैं रोड पे खड़ा हुआ था मंदिर के पास, तो मेरे पास उसके भाई ने फ़ोन लगाया कि संतोष तुम कहाँ हो? मैंने बोला मैं मंदिर के पास हूँ। तो कहने लगा मेरा भाई करण अभी तुम्हारे साथ था। मैं बोला हाँ मेरे साथ था, सोनू जी, सोनू की दुकान पे। उसके बाद पता नहीं कहाँ चला गया। तो गुरुजी मैं आया फिर वहाँ से, तो वो मेरे घर पे गदर कर रहे थे, उनका परिवार पूरा खड़ा होके गदर कर रहे थे, गाली गलौज कर रहे थे कि मेरे तो, तो गुरुजी मैं उसी गुस्से में आके मेरी लड़ाई हो गई उन लोगों से।
क्या कर रहा था? हाँ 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 ठीक है जी।
लड़ाई लड़ाई हो गई तो गुरुजी मेरा ये पेट टूट गया था लड़ाई में।
हाँ।
तो हमने उन हमने कंप्लेंट नहीं करी, उनने हमारी कंप्लेंट कर दी थी। समाज का ही मेटा था, हमारे पड़ोसी थे वो। पाँच दिन बाद कंप्लेंट हुई थी गुरुजी।
जी।
तो उसके बाद उन लोगों ने जाके किसी के बहकावे में आके हमारी कंप्लेंट करी, तो वो हमारा समाज का मेटा था, पंचायत होती गुरुजी, मैं बंजारा हूँ, उनने पंचायत की बात नहीं मानी। अब मेरा कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है चार महीने पहले, तब मेरी बेल लगी हुई है, तो जाके अब वो मान गए हैं, तो गुरुजी मेरी अब बेल हो जाएगी।
चलो अच्छा, तो सज़ा तो नहीं हुई आपको?
जी दस दस वर्ष की सजा है गुरुजी।
दस साल हो गए आपको?
नहीं, दस वर्ष की सज़ा एक साल हुई है अभी।
अच्छा चलो, भगवान सुखी रखें आपको।
जी
और अब लड़ाई भड़ाई बिल्कुल, लड़ाई भड़ाई बिल्कुल मत करना।
जी गुरुजी राधे राधे, धन्यवाद। जी गुरुजी धन्यवाद।
हम्म।